दोस्तों बात करेंगे यहाँ पे snake island के बारे। इसका दूसरा नाम क्या है? जमीनी island. सो दोस्तों snake island जो कि अभी चर्चा में रहा है यूक्रेन और रशिया की लड़ाई के कारण, यूक्रेन की मिलिट्री ने कहा है because of the successful air strikes Russia की जो आर्मी है इस island से रिसीड कर चुकी है। snake island कहाँ लाई करता है? black sea में लाई करता है। अब दोस्तों अगर हिस्टोरिकली हम समझे तो snake island रोमेनियन टेरिटरी का हिस्सा था, लेकिन 1948 में रोमेनिया बनता है यूएसएसआर का हिस्सा। अब दोस्तों लेकिन जब डिसइंटीग्रेशन ऑफ यूएसएसआर होता है तो उसके बाद यूक्रेन संभालता है snake island की टेरिटरी को। लेकिन 2009 में आईसीजे का वर्डिक्ट क्या कहता है? आईसीजे का वर्डिक्ट इस island की टेरिटोरियल लिमिट्स को डिसाइड करने के लिए रखा जाता है, जहां पे बात करी जाती है कि Roman Romania will almost have 80% of the Black Sea continental shelf near the island और बाकी 20% यूक्रेन के पास रहेगा। अब इसकी स्ट्रेटेजिक यूज की बात करें दोस्तों तो यहां पे ये जो island है यहां पे बहुत रिच हाइड्रोकार्बन रिसोर्सेज पाए जाते हैं। तो जिस भी देश के पास इस टेरिटरी का कंट्रोल रहेगा, इस island का कंट्रोल रहेगा, तो उसके पास एक्सेसिबिलिटी होगी to the rich hydrocarbon resources.